मनुस्मृती जलाओं, लेकिन जाहिलों की तरह नहीं। बाकी दर्जनों स्मृतियां हैं। जानते हो क्या कॉम्रेड। ब्राह्मन वादी क्विज नमबर थी। भारत में किस शासक के समय मनुस्मृती से शासन निर्देशित होता था। इसका सीधा सा जवाब है, किसी के समय नहीं। मनुस्मृती कभी भी भारत में शासन का जरिया नहीं बना है। वस्तुतह स्मृतियां क्या हैं। स्मृती का अर्थ ही हुआ। वे धर्म ग्रंथ जो रशियों ने समाज के सम्यक संचालन के लिए अपनी याददाश्ट के आधार पर लिखे। सनातन में शृती और स्मृती की परंपरा रही है और सारे ग्रंथ भी इसी आधार पर विभाजित हैं। शृती का अर्थ सुना हुआ और वेदों को कुल चार यह मानते हैं। क्योंकि उन्हें अपौरुशे भी मानते हैं, किसी का लिखा हुआ नहीं मानते। कुछ लोग पुराणों आरण्यकों को भी इनमें गिनते हैं। लेकिन मूल विचार केवल वेदों को शृती मानता है, बाकि सब को स्मृती में गिनता है। समाज के सम्यक संचालन के लिए आरशियों ने शृती के आधार पर अपनी स्मृती से कुछ नियमों का संकलन किया, जो बाद में समृती के तौर पर ही कहे जाने लगे। बेचारे गरीब मनु फंस गए, वरना तो कुल दर्जनों स्मृतियां हैं, उन में से अत्री, विश्णू, उश्ना, ब्रहस्पती, पाराशर, शंख, लिखित, आदी प्रमुख हैं, कुछ उप स्मृतियां भी हैं, जैसे गोभिल, बौधायन, जमदग्नी, भरद्वाज, अश्यपादी, बाबा साहिब अंबेडकर को संस्कृत नहीं आती थी, वे भी अंग्रेजों के फैलाए कचरे पर ही आश्रित थे, मनु को तो उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए, कि जलाकर बबबबा उसकी किताब को प्रसिद्ध कर दिये, मुझे पूरी उम्मीद है कि पोर्न संपादक और उनके चवन्नी अठन्नी चेले इन में से अधिकांश का नाम भी नहीं सुने होंगे, जानने की तो बात ही क्या, क्षेपक वगेरह की तो मैं बात ही नहीं करूँगा, क्योंकि जिस तरह 11,000 श्लोकों का जये आज एक लाख श्लोकों का महा भारत है, कौन सी मनुस्मृती भाई लोग जला रहे हैं, उनको भी पता नहीं है, पता चला कि 1957 में किसी धूर्त ब्राह्मन ने अपनी किसी उलट बांसी को मनु के ना पर छेप दिया है, मुख्य बात यह है कि वह शासन का कहीं कोई आधार रहा हो, ऐसा प कि सondere दिया है कि वह शासन का मुख्य दया है, उनको भाई यह है किसी उलट ने पार उले, बात बीज़ आखने यह जिला रहा है, रहा है, वह है मुझ्य आधार यह दो तूोबड़ भी है, उनको जरता है, और शका उला है, तो तंका एला है, पता जोड़ टहाएं स की बिा